नईम हमारे अब्बा के पुराने मुलाजिम का बेटा था। जब ये ग्यारह साल का था, उसके माँ बाप जल्जले में मकान के मलबे तले दबकर हलाक हो गए। अल्लाह की कुदरत कि ये लड़का जिंदा बच गया। वालिद साहब उसे घर ले आए और उसकी परवरिश करने लगे। वो सिर्फ आठवीं तक पढ़ सका। घर के बराबर वालिद साहब का गोदाम था, जहां वो दुकान का माल स्टॉक करते थे। नईम को गोदाम में रहने के लिए जगह दे दी गई। खाना वो हमारे घर से खाता। गोदाम की सफाई और रखवाली के अलावा घर का सौदा सल्फ भी उसके ज़िम्मे था। वक्त गुजरता गया यहाँ तक कि नईम गबरो जवान हो गया। उसने कदकाठ शक्ल व सूरत खूब निकाल ली थी। वालिद साहब को एक मुआविन की ज़रूरत थी और इस लड़के का भी कोई न था, तभी ये अब हमारे कम्बे के लिए लाजमी हो गया था। पायों की ज्योति को कोई सिर पर नहीं रखता। ये मेरी उम्मा जान के अल्फाज थे। वो खिदमतगार का बेटा था और उसे खिदमतगार ही रहना था। लिहाजा वालदा नईम से फासला रखती थी। कहती थी, मेरे घर में बच्चियां हैं और गैर लड़के को दहलीज से बाहर ही खड़ा रखूंगी। उसे घर के अंदर आने की इजाज़त देना गलत होगा। वालिद साहब को ताकीद कर दी कि अब अंदर नहीं आएगा, जवान हो गया है। जो काम होगा उसको बाहर से ही बता देंगे और खाना भी ड्योढ़ी में रख देंगे, उठा लेगा और बर्तन वापस ड्योढ़ी में धरकर दस्तक देगा तो हम खुद बाद में उठा लेंगे। वालिद साहिब नईम से प्यार करते थे, लेकिन वालदा की मंशावर्जा को भी मलहूज़ खातिर रखना ज़रूरी था। बस जैसा इम्मा ने कहा वैसा ही किया। ताहम कभी कभार हमको इस लड़के की ज़रूरत पड़ी जाती थी, जब कभी भारी सामान इधर से उधर करना होता, छत के जाले साफ कराने होते या फिर कोई स्विच वगैरह दुरुस्त कराना पड़ता। अम्मी नईम को घर के अंदर बुलाते, लेकिन बाजी को मना करते कि तुमने इस लड़के के साथ ज़्यादा बात नहीं करनी। बाजी भी एक काया थी। अम्मी की नज़र चौंकती तो नईम से बातें करने लगती। वो माँ की बात न मानते, माँ को गुस्सा आ जाता और अकेले में समझाते, गैर लड़कों से ज़्यादा बात नहीं करते, तुम उससे पर्दा किया करो। बाजी थमैना उन दिनों एफ ए में थी। अम्मी जान बीमार हो गई और ये बीमारी जानलेवा साबित हुई।